नमस्कार दोस्तों, मैं ANIL KUMAR, सहायक आचार्य राजनीति विज्ञान, राजकीय महाविद्यालय मुंडावर। आज की इस ऑनलाइन कक्षा में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो के माध्यम से हम BA.PART 1 के POLITICAL SCIENCE के टॉपिक पंडित जवाहरलाल नेहरू जी, जो कि भारतीय राजनीतिक विचारों के अंतर्गत आते हैं, उनका अध्ययन करेंगे। दोस्तों, पूर्व के वीडियो के अंतर्गत हम नेहरू जी का सामान्य परिचय पढ़ चुके हैं, उनके धर्मनिरपेक्षता संबंधी विचार पढ़ चुके हैं और फांसीवाद, साम्राज्यवाद संबंधी उनके विचार पढ़ चुके हैं। अब इस वीडियो के माध्यम से हम उनके लोकतंत्र के संबंध में विचार क्या हैं उन पर चर्चा करेंगे। तो लोकतंत्र के संबंध में नेहरू जी क्या कहते हैं? उनके अनुसार लोकतंत्र सर्वोत्तम व्यवस्था है और लोकतंत्र एक व्यापक धारणा और व्यवस्था है। राजनीतिक लोकतंत्र तक पहुँचने का एक मार्ग है, स्वयं कोई लक्ष्य नहीं है। ये लक गलती से टाइप हो गया, माफी चाहूँगा। और अब इसकी अगर हम व्यापक तौर पर चर्चा करें तो दोस्तों, जो सर्वोत्तम व्यवस्था बताई गई है लोकतंत्र को नेहरू जी ने, तो वो ऐसा क्यों कहते हैं? तो दोस्तों, नेहरू जी के चिंतन को अगर हम देखें या उनके कार्यकलापों को देखें या उनके जीवन को देखें तो ये सब चीज़ें इस बात के प्रतीक है कि वे महान लोकतंत्रवादी थे और लोकतंत्र में उनकी गहरी आस्था थी। वे राजतंत्र, कुलीन तंत्र और अधिनायकवाद आदि उन सभी राजनीतिक व्यवस्थाओं के कटु आलोचक थे जो लोकतांत्रिक मार्ग में विश्वास नहीं करती थी। वे स्वतंत्र भारत के लिए या विश्व के अन्य किसी भी राज्य के लिए लोकतंत्र को ही सबसे उपयुक्त शासन प्रणाली मानते थे। इसीलिए साम्यवाद की प्रगति से प्रभावित होते हुए भी नेहरू साम्यवादी शासन को आदर्श रूप में स्वीकार नहीं कर सके थे। दोस्तों, जो पंचवर्षीय योजना का मॉडल है जो नेहरू जी ने लागू किया था, अब तो हालाँकि बंद कर दिया गया, नीति आयोग बन गया है, लेकिन जो पंचवर्षीय योजनाएँ हैं जिनके माध्यम से हमने तेज गति से आर्थिक प्रगति की, तो वो पंचवर्षीय योजनाओं का मॉडल साम्यवादी व्यवस्था से प्रभावित होकर पंडित जी ने यहाँ लागू किया था। और पंडित जवाहरलाल नेहरू जी साम्यवादी सोवियत संघ के दौरे के ऊपर गए थे। वहाँ उन्होंने देखा कि बहुत कम समय में सोवियत संघ ने बहुत तेज़ी से प्रगति की है और इसका कारण वो मानते थे कि कहीं ना कहीं उनके द्वारा बनाई गई पंचवर्षीय योजनाएँ हैं। उसी सिस्टम को, उसी ढांचे को नेहरू जी ने भारत में लागू किया और उसके माध्यम से भारी उद्योगों की स्थापना भारत में की गई, लक्ष्य बना करके की गई, क्रमबद्ध रूप से की गई और हमने तेज़ गति से आर्थिक विकास किया।
लेकिन इसके बावजूद भी वो साम्यवादी शासन को अच्छा नहीं मानते थे, क्योंकि इसमें व्यक्ति के अधिकार और स्वतंत्रताएँ सुरक्षित नहीं होती हैं। ठीक है, आर्थिक प्रगति के लिए आप उसको पंचवर्षीय योजना को लागू कर दो तो जो पंचवर्षीय योजनाएँ थी वो भी लोकतांत्रिक स्वरूप में लागू की गई थी हमारे यहाँ। तो ये बात आप ध्यान रखें। अपने लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए वे किसी भी ऐसी व्यवस्था को नहीं मानते थे या नहीं अपना सकते थे जो हिंसा, क्रांति, युद्ध और विनाश के साधनों के आधार पर कार्य करती हो। यद्यपि वे इस बात को स्वीकार करते थे कि व्यवहार के अंतर्गत लोकतंत्र में अनेक कमियाँ होती हैं, लेकिन फिर भी वे इसे सुदृढ़ आधारों पर परिवर्तन लाने का एक प्रभावी साधन मानते थे। लोकतंत्र में कुछ ऐसी बातें होती हैं जो इसे अन्य किसी भी राजनीतिक व्यवस्था की तुलना में श्रेष्ठ बना देती हैं। ये बातें हैं व्यक्ति और समूह दोनों की स्वाधीनता, विचार और कार्य की सीमित स्वतंत्रता, वयस्क मताधिकार, निर्वाचित प्रतिनिधियों द्वारा शासन संचालन, शासकों को बदलने का जनता का अधिकार और इन सबसे बढ़कर कोई चीज़ है तो वह है समानता। समानता से उनका आशय विकास के लिए अवसर की समानता से था, जिसमें यह बात निहित है कि समाज में जो व्यक्ति जितनी अधिक कमजोर स्थिति में है उन्हें विकास के लिए उतनी ही ज़्यादा सुविधाएँ दी जाएँ, उतनी ही ज़्यादा अवसर दिए जाएँ। लोकतंत्र एक व्यापक धारणा और व्यवस्था है। इस संबंध में नेहरू जी कहते हैं कि लोकतंत्र को एक राजनीतिक व्यवस्था मात्र ही नहीं, वरन जीवन के जो विविध पक्ष होते हैं, अलग-अलग पक्ष होते हैं, जैसे कि राजनीतिक है, सामाजिक है, आर्थिक है, इनसे जुड़ी हुई एक व्यापक व्यवस्था है लोकतंत्र। उनका विचार था कि सामाजिक और आर्थिक लोकतंत्र के अभाव में राजनीतिक लोकतंत्र का कोई मूल्य नहीं है। उनकी दृष्टि में राजनीतिक लोकतंत्र का महत्व यह था कि वह सामाजिक लोकतंत्र की दिशा में एक चरण है। उन्होंने स्वयं एक बार पत्र में लिखा था कि व्यक्तिगत रूप से राजनीतिक लोकतंत्र को स्वीकार करने के लिए तैयार हूँ, लेकिन इस आशा के साथ कि वह सामाजिक लोकतंत्र में परिवर्तित हो जाएगा। राजनीतिक लोकतंत्र लक्ष्य तक पहुँचने का एक मार्ग है, स्वयं कोई लक्ष्य नहीं है। ये लाइन आप ध्यान रखें। इस प्रकार वे लोकतंत्र को एक शासन प्रणाली नहीं वरन एक जीवन दर्शन मानते थे। स्वयं नेहरू के शब्दों में लोकतंत्र अंतोगत्वा एक जीवन पद्धति है, सोचने का ढंग है, परिस्थिति से निपटने का तरीका है और उन बातों को बर्दाश्त करने का जिन्हें हम पसंद नहीं करते। नेहरू सोचते थे कि लोकतंत्र के लिए धर्मनिरपेक्षता के आदर्श को अपनाना बहुत ज़रूरी है, नितांत आवश्यक है।
लोकतंत्र जो होती है दोस्तों, लोकतंत्रात्मक शासन प्रणाली जो होती है दोस्तों, वो एक गतिशील धारणा है तथा लोकतंत्र के सामाजिक आर्थिक न्याय के साथ समन्वय की आवश्यकता पर बल देती है। संविधानवाद और नागरिक अधिकारों पर बल देती है, सत्ता के विकेंद्रीकरण का इसमें आग्रह किया जाता है और लोकतंत्र नैतिक मानदंडों और मान्यताओं की योजना है। तो चलिए पहली बात देखते हैं कि लोकतंत्र एक गतिशील धारणा तथा लोकतंत्र के सामाजिक आर्थिक न्याय के साथ समन्वय की आवश्यकता क्या है, क्यों है। इस संबंध में नेहरू जी के क्या विचार थे? नेहरू का विचार था कि लोकतंत्र एक गतिशील और निरंतर विकासमयी धारणा है। लोकतंत्र संबंधी उन्नीसवीं सदी की धारणा यानी कि प्रत्येक व्यक्ति को एक वोट प्राप्त हो, उन दिनों के लिए ठीक और काफ़ी थी, लेकिन आज वे अपूर्ण हैं और लोग आज अधिक व्यापक और अधिक गंभीर लोकतंत्र के बारे में सोचने लगे हैं। आखिर एक वोट का अधिकार रखने वाले भिखमंगे तथा एक वोट का अधिकार रखने वाले लखपति सेठ के बीच क्या समानता हो सकती है? भारी संपत्ति के स्वामी के पास अपना प्रभाव डालने के सैकड़ों उपाय हैं, जिनसे एक निर्धन व्यक्ति सर्वथा वंचित है। इसी प्रकार अति शिक्षित व्यक्ति और बिल्कुल अशिक्षित व्यक्ति के बीच भी कोई समानता नहीं है। अतः आर्थिक क्षमता, शिक्षा और दूसरी बातों के कारण भेद रहेगा। सब लोग योग्यता और क्षमता में समान नहीं हो सकते, लेकिन सारी बात का मूल तत्व यह है कि लोगों को अवसर की समानता प्राप्त होनी ही चाहिए। इसका तात्पर्य यह है कि उन्हें आगे बढ़ने का मौका मिलना चाहिए, जहाँ तक कि वे बढ़ सके, जितना कि उनके अंदर सामर्थ्य है, शक्ति है। अतः नेहरू का विचार था कि पूंजीवादी व्यवस्था में लोकतंत्र को अपनाना संभव नहीं है। यदि ऐसे समाज में लोकतंत्र स्थापित हो भी जाए तो दरिद्रता, आर्थिक विषमताओं और सामाजिक असमानताओं के वातावरण में वह ज़्यादा दिन जीवित नहीं रह सकता। बीसवीं सदी में और विशेषतया भारत की परिस्थितियों में लोकतंत्र की सफलता तभी संभव है जबकि लोकतंत्र का सामाजिक आर्थिक न्याय के साथ समन्वय हो। आवश्यकता इस बात की है कि व्यक्ति की गरिमा और सामाजिक आर्थिक न्याय के बीच समन्वय स्थापित किया जाए और इसके लिए लोक कल्याणकारी राज्य और समतावादी राज्य की स्थापना आवश्यक है। इस दृष्टि से नेहरू का विचार था कि भारतीय समाज के दलित और पिछड़े हुए वर्गों को विशेष संरक्षण और विकास के लिए विशेष अवसरों की व्यवस्था नितांत आवश्यक है और इसके साथ ही आर्थिक क्षेत्र में नियोजन की पद्धति को अपनाकर सभी वर्गों के आर्थिक और सर्वांगीण विकास की दिशा में आगे बढ़ना होगा।
अगली बात आती है संविधानवाद और नागरिक अधिकारों पर बल। नेहरू सर्वाधिकारवादी दृष्टिकोण के प्रबल विरोधी थे और संविधानवाद में उनकी गहरी आस्था थी। संविधानवाद व्यक्ति के शासन की तुलना में विधि के शासन को स्वीकार करता है और नेहरू लोकतंत्र के लिए इसे आवश्यक मानते थे। उनकी मान्यता थी कि सामाजिक और आर्थिक परिवर्तनों के लिए राज्य के लिए व्यक्ति के जीवन में हस्तक्षेप करना आवश्यक हो सकता है, लेकिन किसी भी स्थिति में व्यक्ति के जीवन में राज्य को अमर्यादित और असीमित रूप में शक्ति के प्रयोग का अधिकार नहीं होना चाहिए। लोकतांत्रिक व्यवस्था के आवश्यक अंग के रूप में नेहरू ने नागरिक अधिकारों को अत्यंत महत्वपूर्ण माना, किंतु साथ ही उन्होंने इस बात पर बल दिया कि जो लोकतांत्रिक व्यवस्था है उसके अंतर्गत नागरिकों में कर्तव्यों के प्रति निष्ठापूर्ण समर्पण जरूरी है, आवश्यक है। अगली बात है दोस्तों कि सत्ता के विकेंद्रीकरण का आग्रह करते हैं नेहरू जी। वो केंद्रीकरण के पक्षधर नहीं थे, क्योंकि जो शक्तियों का केंद्रीकरण है वो कहीं ना कहीं निरंकुश शासन की स्थापना की ओर ले जाता है। तो नेहरू जी चाहते थे कि शक्तियों का विकेंद्रीकरण हो। नेहरू राजनीतिक शक्ति के केंद्रीकरण को लोकतांत्रिक व्यवस्था के लिए एक संकट मानते थे और उनका स्पष्ट विचार था कि सत्ता के दुरुपयोग को रोकने का एक ही मार्ग हो सकता है तथा वह नीचे के स्तरों तक सत्ता का विकेंद्रीकरण है। नेहरू ने अपनी इस मान्यता के आधार पर ही 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण की योजना अपनाई थी। लोकतंत्र नैतिक मानदंडों और मान्यताओं की योजना है। नेहरू जी लोकतंत्र को केवल एक राजनीतिक व्यवस्था ही नहीं वरन नैतिक मानदंडों और मान्यताओं की योजना मानते थे। उन्होंने कहा था कि मेरे विचार में लोकतंत्र का अर्थ एक विशेष प्रकार की सरकार तथा कानून संस्था से कुछ अधिक है। यह आवश्यक रूप से जीवन के नैतिक मानदंडों तथा मान्यताओं की एक योजना है। आप लोकतांत्रिक हैं अथवा नहीं, यह इस बात पर निर्भर करता है कि आप एक व्यक्ति अथवा एक वर्ग के रूप में किस प्रकार से आचरण तथा चिंतन करते हैं। लोकतंत्र के लिए अनुशासन, सहिष्णुता तथा पारस्परिक सद्भावना अत्यंत आवश्यक है। अपनी स्वतंत्रता के लिए दूसरों की स्वतंत्रता के प्रति आदर भाव होना बहुत जरूरी है, आवश्यक है। लोकतंत्र में परिवर्तन आपसी विचार विमर्श तथा समझाने बुझाने के आधार पर किए जाने हैं, हिंसक उपायों से नहीं। नेहरू के विचारों का यदि हम विश्लेषण करें दोस्तों तो ये बात बिल्कुल स्पष्ट हो जाती है कि लोकतंत्र से उनका आशय था समाज का आत्मानुशासन। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वाक्य है। उन्होंने कहा था कि आप लोकतंत्र की सैकड़ों परिभाषाएँ दे सकते हैं, किंतु इसकी एक परिभाषा निश्चित रूप से समाज का आत्मा आत्मानुशासन है। ऊपर से थोप, थोपा गया अनुशासन जितना कम होगा, आत्मानुशासन उतना ज्यादा होगा। आत्मानुशासन की स्थिति को प्राप्त करने के लिए नेहरू ने शिक्षा व्यवस्था है उसको बहुत ज़्यादा फोकस किया था।
लोकतंत्रवादी के नाते व्यक्ति के महत्व में नेहरू का अटूट विश्वास था। उनका मुख्य सिद्धांत यह था कि राज्य व्यक्ति के लिए, न कि व्यक्ति राज्य के लिए। नेहरू अपने विरोधियों के विचारों के प्रति सहनशीलता और सम्मान की भाव रखते थे। उनकी दृष्टि में हठवादिता और रूढ़िवादिता की प्रवृत्ति लोकतंत्र के लिए घातक थी। लोकतांत्रिक भावना की मांग है कि हम अपनी समस्याओं का निराकरण आपसी बातचीत के माध्यम से करें, तर्क वितर्क के माध्यम से करें, विचार विमर्श के माध्यम से करें, शांतिपूर्ण उपायों से करें। नेहरू हर कार्य को लोकतांत्रिक ढंग से करने के आदी थे। वे समुचित संवैधानिक साधनों द्वारा अपनी मांगे मनवाने और निर्णयों में परिवर्तन कराने के प्रयत्नों के पक्ष में थे। लेकिन प्रत्यक्ष कार्रवाई जैसी कोई भी आंदोलनात्मक तकनीक उसकी दृष्टि में तानाशाहीपूर्ण थी, अलोकतांत्रिक थी। नेहरू जी दोस्तों संसदीय व्यवस्था की जो श्रेष्ठता है उसमें बहुत ज़्यादा विश्वास करते थे। लोकतांत्रिक शासन के जो विविध प्रकार हो सकते हैं उनमें सबसे ज़्यादा इसी व्यवस्था के अंतर्गत वो असहज महसूस करते थे। और उनका विचार था कि यह व्यवस्था वाद विवाद और विचार विमर्श के लिए सबसे ज़्यादा अवसर देती है और इसमें प्रत्येक स्तर पर निर्णय की लोकतांत्रिक प्रक्रिया को अपनाया जाता है। इसमें अल्पसंख्यकों के हित भी अधिक सुरक्षित होते हैं। नेहरू लोकतांत्रिक व्यवस्था की कमियों और बुराइयों से परिचित थे, लेकिन उनका दृढ़ विश्वास था कि लोकतंत्र की बुराइयाँ ऐसी नहीं हैं जिन्हें दूर न किया जा सकता हो। आर्थिक समानता की स्थिति, उचित शिक्षा व्यवस्था और यदि उत्कृष्ट नैतिक चरित्र की स्थिति को अपनाया जा सके तो लोकतंत्र के सफल संचालन में कोई संदेह नहीं है। नेहरू लोकतांत्रिक आचरण के श्रेष्ठ उदाहरण हैं और स्वयं का उनका जीवन है वो भी लोकतंत्र का परिचायक है। लोकतंत्र के प्रति नेहरू जी की समस्त आस्था मौखिक ही नहीं थी, वरन उनका समस्त जीवन लोकतांत्रिक आचरण का श्रेष्ठ उदाहरण था। उन्हें भारतीय जनता के बीच अपार लोकप्रियता और देश में चमत्कारिक नेतृत्व की स्थिति प्राप्त थी, लेकिन लोकतांत्रिक मान मर्यादाओं से तनिक भी हटने की बात कभी भी उनके मन मस्तिष्क में नहीं आई। उनके राजनीतिक विरोधी भी उनके समस्त राजनीतिक जीवन को लोकतांत्रिक आचरण का श्रेष्ठ उदाहरण मानते हैं। नेहरू काल के प्रसिद्ध सांसद हिरेन मुखर्जी लिखते हैं कि नेहरू लोकतंत्र और लोकतांत्रिक संस्थाओं के प्रति सदैव ही और अत्यधिक सम्मान की भावना रखते हैं। और चेस्टर बोल्स, जो कि भारत में अमेरिकी राजदूत थे उस समय, उन्होंने लिखा कि भारत में जवाहरलाल नेहरू की राजनीतिक शक्ति सीमा तक सर्वोच्च थी कि उनके द्वारा आसानी से एक व्यक्ति के शासन के मार्ग को अपनाया जा सकता था। लेकिन नेहरू जी ने अपना जो जीवन है, अपना जो शासन है, वो लोकतंत्र को मजबूत करने की दिशा में लगाया। तो आज के इस वीडियो के माध्यम से दोस्तों हमने नेहरू जी के लोकतंत्र संबंधी विचारों का अध्ययन किया किया है। आगे के वीडियो के माध्यम से हम उनके अन्य विचारों का अध्ययन करेंगे। धन्यवाद।